नेपियर टाउन में रहने वाले नायक परिवार के घर मंगलवार को उस वक्त थंगामा मच गया जब खाना बनाते वक्त घर में साब दिखिया रोज की तरह संजना नायक की चन में काम कर रही थी तभी उन्हें कुछ आहट सुनाई दी पलट कर देखा तो बर्दन स्टैंड में साब बैठा दिखा आनन फानन में संजना ने पती कलपक नायक को फोन लगा कर इस बारे में बताया घर में साब निकलने पर सर्पिविशेशक गजेंदर दुबे को बुलाये गया गजेंदर ने बर्दनों के स्टैंड में बैठे साब को देखा और करीब आदे घंटे की मसकत के बाद उसे पकड़ लिया सर्पिविशेशक ने बताया कि इस साब को वुल्फ स्नेक के नाम से जाना जाता है इसके 50 दात होते हैं जो की आरी जैसे नुकीले होते हैं इसकी पकड़ इतनी मजबूत होती है कि जो भी शिकार इसकी पकड़ में आता है वो दुबारा इसके मूँ से नहीं छोड़ पाता। कजेन ने बताए कि भले ही असाप जहरीला ना हो पर अनसापों की तरह ये डरता नहीं है अगर इसके साथ छेड़ खानी की जाये तो ये पीछे ना हटते हुए तुरंत ही हमला कर जवाब भी देता है। इस बुल्फ स्नेक का प्रिय भोजन छिपकिली में डख और चूहे हैं। ये घरों की दिवार पर भी आसानी से चड़ जाता है। पारिश के समय इंकठीका नदिवारों या फिर बिल होते हैं। जहां इसे आसानी से भोजन मिल जाता है। इंग्लिश में वुल्फ स्नेक और हिंदी में गनेता के नाम से जाने जाने वाला ये साफ प्राकृती का संतुलन बनाए रखने में भी एहम भूमिका निभाता है। चुहे चिपकिली में डखा करिये साफ प्रकृति को संतुलन में रखता है। हलाकि धीरे धीरे इन साफों की संक्या में कमी भी जरूर आ रही है। गजेंद्र दुबे ने बताये कि लोग साफ को देखते ही माट डालती है। हलाकि ये जहरीला नहीं होता है। तरह सही है पूरा मामला जबलपुर का है। जादगार बनाएं शहर के मध्ध वातानुकूलित राजवाटी का मेरिज कार्डेन के साथ। हमारा पता है राजवाटी का मेरिज कार्डेन नैशनल हाइवे जूला मूर भुंदहा रीवा। अधित चानकारी के लिए संपत करें। 98270-04251